क्या सी जी नज़राइए भी? जैसे देश की अबादी बढ़ रही है, दिली की भी अबादी बढ़ रही है, लोग हर जगा से दिली में आ रहे हैं, जब तक आप इंफ्रास्ट्रक्चर पे ध्यान नहीं देंगे, तो ये चीज़ कोई सप्राइज नहीं है, इससे पहले बहुत लोगों को ये सप्राइज ल कर दें कि हम सिरफ 100 mm की बारिश के लिए या पानी के लिए रेडी थे, लेकिन 1500 mm की बारिश हो गई, ये कोई एक्स्क्यूज नहीं है, आप ये बताइए भार आके कि आपने 9 साल में किस तरीके से दिली के इंफ्रास्रक्चर पे काम किये, कितना आपने पैसा खर्च किये, आपके सामने दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा, ये मजाग का वक्त नहीं है, उन्होंने बोला, बहुत कोछ है दिली के बारे में, चाहे हम दिली को पारिस, लंडन, न्यूयॉक बनाएंगे, जाहे हम लेक्स को रिवाइफ करेंगे, लेकिन अगर आज आज आप ह एसकीयु तक नहीं करायेगा, उनको एवैकवेट नहीं करायेगे, उसके बाद दो दिन के बाद उनको एवाकवेट करायेगे, उनको खाना मिल ऐए, छोटे बच्चे भी होंगे, बुजरग भी होंगे, तो आप किस जगा पे रेहे हैं, कि हम दिली को लंडन, पैस्स कि अगर इसी तरीके से डिली की हालत रही तो डिली आगे आने वाले पाँंच साल में रहने लाइक जगा नहीं रहीगी अभी तो यह मॉंसूंस की बारी अबी आप देखना अगले चार साल में किस तरीकी का ट्राफिक बढ़ेगा अगर आपको दिल्ली से गुडगाओं जाना होगा तो तीन-तीन घंटे आपको रोट पर बिताने पड़ेंगे कैसे ठीक होगी यह समस्या जब तक सारा फोकस इंफ्रास्रक्चर पर नहीं होगा अनफॉचनली दिल्ली के मुख्यमंत्री यह समझते नह अनफिक वश्वाब दे सकते हैं और LG साहब जितना भी मेरी उनके साथ मीटिंग हुई है ऐसा नहीं है कि मैं उनको पहले से जानता था लेकिन जिस थरीके उनका विजिन है दिल्ली को लेकर मुझे पूरा विश्वास है कि LG साहब एक बहतरीन इंसान है और उनका विजिन है किसके साथ, जिसके पास कोई इमानदारी होती है, जिसके साथ, जिसके पास कोई दिली के लिए इमोशन्स होते हैं, अगर आपके लिए दिली की जनता के लिए इमोशन्स हैं, इमानदारी है, आप दिल से काम करना चाहते हैं, अब दिली को बहतर बनाना चाहते हैं, तो हम सब सिर्फ सांसदीे नहीं सिर्फ LG साहब भारती जंता पार्टी नहीं पूरी दिली आपके साथ खड़े हो के काम करेगी आज भुगत कौन रहा है ना कोई एमपी भुगत रहा है ना कोई चीफ मिनिस्टर भुगत रहा है भुगत तह एक कमन आद्मी रहा ना तो जब तक आप जूट की राजनीती करेंगे, जब तक आप सिर्फ टाक्सपेर का पैसा अपनी शकल चमकाने के लिए लगाएंगे, आडविर्टिसमेंट पर लगाएंगे, और ये आप लोगों को एक्सपोस करना चाहिए, देखे दिल्ली की हालत, ये आपने वर्ल्ड क्ला पार्टी के जब सीम थे, उस टाइम पर बहुत काम हुए थे, पिश्टे नौ साल में किसी भी तरीके से दिल्ली में कहीं पर भी कोई भी अच्छा काम हुआ ही नहीं है, आप एजुकेशन की बात करते हैं, कि हमने एजुकेशन में करांती लाइए, आप बताएए इंफ्रा बना तरेंगे.